नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S Government Exam Prep channel. दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करेंगे Daily Current Affairs में 6 जुलाई 2021 के न्यूज़पेपर में से, जो कि आपके exam CHSL, combined graduate level, NTPC, intelligence bureau, CPUSI, Delhi police and other state services exam के साथ साथ बैंकिंग एग्जाम के जनरल अवेयरनेस के लिए यह हेल्प करेगी। तो आइए एक एक करके डिस्कस करते हैं आज के नेशनल अफेयर्स में, यानी राष्ट्रीय मामलों में। पहली खबर है tribal community will get more powers to manage forest resource, यानी वन संसाधनों के प्रबंधन के लिए जनजातीय समूह को और शक्तियां मिलेंगी। The Union Minister of Environment and Tribal Affairs have jointly decided to give more powers to tribal communities in managing the forest resources. यानी केंद्रीय पर्यावरण, यह मंत्री हैं प्रकाश जावड़ेकर, और जनजातीय मामलों के मंत्री मुंडा साहब हैं। तो इन लोग दोनों ने फैसला किया है कि संयुक्त रूप से कि वन संसाधनों के प्रबंधन में जनजातीय समूह को और शक्तियां दी जाएंगी। तो ये जनजातीय समुदाय होते क्या? तो यह जो है इन्हें वनवासी या वनों में रहने वाली जातियां, जिन्हें हम शेड्यूल्ड ट्राइब भी कहते हैं। तो भारत में शेड्यूल्ड ट्राइब यानी अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस, 2011 की जनगणना के आधार पर भारत में ट्राइबल जो ग्रुप है वह 8.6% है, यानी भारत की कुल जनसंख्या में 10 करोड़ से अधिक योगदान इन आदिवासी समूहों का है। आदिवासी समूह यानी जो कि अभी सोशली, इकोनॉमिकली, पॉलिटिकली भी कह सकते हैं, अभी इनका अपलिफ्टमेंट नहीं हो पाया है, इसीलिए संविधान में इनके लिए बहुत सारा प्रावधान है। यानी शेड्यूल फिफ्थ एंड सिक्स, यानी अनुसूची 5 और 6 में जनजातियों और अनुसूचित जातियों के बारे में विशेष उपबंध है। यही कारण है कि इन लोगों को मेन स्ट्रीम में लाया जाए। जैसे कैटेगरी होती है general, OBC, SC and ST, तो यह चौथे पायदान पर पाई जाती हैं। हालांकि कल्चरली यह बहुत ही रिच होते हैं और यह हमारे जंगलों और अभी पिछड़े क्षेत्रों के अंतर्गत आते हैं। तो इनके उत्थान के लिए सरकार नित नए प्रयोग या कार्यक्रम या योजनाएं जारी करती रहती है। In an official statement, the Ministry of Environment said that a joint communication to this effect is scheduled to be signed at the Indira Paryavaran Bhavan. यानी आज ही के दिन 6 जुलाई को, 6 जुलाई को आज ही इस पर हस्ताक्षर कर दिया जाएगा, जिससे कि इन आदिवासी समुदायों को, जनजातीय समुदायों को वनों के प्रबंधन में और शक्तियां हासिल हो जाएंगी। तो it deal with the effective implementation of the scheduled tribe and other traditional forest dweller recognition for forest right act 2006। ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
वन निवासी अधिनियम 2006 आया। मैंने क्या कहा, लगातार इनके लिए सरकार प्रयासरत रहती है। तो इसमें जो है the act recognise and vest the forest rights and occupation in forest land in forest dwelling scheduled tribes and other traditional forest dwellers uh, who have been residing in such forests for generations but whose rights could not be recorded and provides a framework for recording the forest right so vested and the nature of evidence required for such recognition and vesting in respect of forest land. यानी इनको अब कह सकते हैं कि इस अधिनियम के तहत वन अधिकारों और भून, वन भूमि पर कब्जे को मान्यता देता है, जो पीढ़ियों से ये लोग जंगल में रह रहे हैं। जैसे नॉर्थ ईस्ट स्टेट में आप देखते हैं ये लोग शिफ्टिंग कल्टीवेशन करते हैं, स्थानांतरणशील खेती। तो यह शिफ्टिंग कल्टीवेशन किसके द्वारा की जाती है? आदिम जातियों के द्वारा की जाती है, जनजातीय समुदायों के द्वारा की जाती है। इसके बारे में मैं चर्चा कर भी चुका हूं। शिफ्टिंग कल्टीवेशन पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। यह स्थानांतरणशील खेती से बुश एंड बर्न एग्रीकल्चर भी कहा जाता है। एक निवासी मतलब वहाँ क्षेत्र के जंगल को साफ करके उसको जलाते हैं, उसकी जो राख होती है उसको एज ए फर्टिलाइजर यूज करते हैं। जैसे श्रीलंका में चेना कहा जाता है, इसे याद रखेंगे। जैसे ब्राजील में इसे रोका कहा जाता है, हमने कई बार चर्चा की है। जैसे हमारे नॉर्थ ईस्ट में इसको झूम कृषि कहा जाता है। तो इस तरह से इनको अधिकार मिलेंगे, चूंकि जंगलों से इनको निर्वासित किया जा रहा था। तो ये 2006 का जो यह अधिनियम है, इसी के तहत अब सरकार और इस पर कार्य करेगी और इनको और शक्तियां दी जाएंगी। अब बढ़ते हैं, Union Education Minister launches Nipun Bharat scheme या प्रोग्राम कह सकते हैं। भारतीय शिक्षा मंत्री, केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक साहब, जो कि पूर्व मुख्यमंत्री भी रहे हैं उत्तराखंड के, उन्होंने एक वर्चुअल प्रोग्राम में निपुण भारत को लॉन्च किया है। तो यह जो है इसका उद्देश्य क्या है? The initiative aims to ensure that every child in the country acquire the basic literacy and number counting skill required by the end of grade third by 2026-27। यानी ग्रेड थर्ड तक, यानी यह कह सकते हैं कि वर्ष थ्री ईयर से लेकर के नौ वर्ष तक के बच्चों के लिए यह निपुण कार्यक्रम लॉन्च किया गया है। A short video anthem and guideline related to Nipun Bharat were also launch on the occasion. यानी इस ओकेजन पर इसमें जो है शॉर्ट वीडियो, एंथम, निपुण भारत से जुड़े दिशा निर्देश को भी लॉन्च किया गया है। This mission which has been launched under the aegis of the centrally sponsored scheme of Samagra Shiksha.
यानी समग्र शिक्षा के तत्वाधान में यह केंद्र प्रायोजित कार्यक्रम है। It will focus on providing access and retaining children in foundational years of schooling, teacher capacity building, development of high quality and diversified student and teacher resources, learning materials and tracking the progress of each child in achieving learning outcomes. यानी यह मिशन बच्चों के स्कूली शिक्षा, उसके सभी प्रकार के कह सकते हैं प्रोग्रेस की जांच करेगा। इवन टीचर्स को, करीब 25 लाख टीचरों को यह जो है उनको ग-, मतलब अलग से ट्रेनिंग दी जाएगी कि कैसे इन बच्चों को ट्रेंड किया जाए, उनकी मंथली वीकली रिपोर्ट भी ली जाएगी। Nipun Bharat aims to meet the learning need of children in the age group of 3 to 9 year. ये भी पॉइंट महत्वपूर्ण है, इसे ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं, CDL approved the introduction of Sputnik V vaccine in India. Bharat में स्पुतनिक वी टीका लगाने के लिए सीडीएल ने मान्यता दे दी है। यह सीडीएल क्या है? तो यह सीडीएल, इसे ध्यान रखेंगे, यह कसौली में स्थित है, हिमाचल प्रदेश के। सेंट्रल ड्रग लैबोरेटरी भारत में एक महत्वपूर्ण, यह जांच करता है कि कौन सी वैक्सीन कारगर होगी, तो इसकी जांच के बाद ही हम लोग वैक्सीन लगवा सकते हैं। तो the use of Russian Covid vaccine Sputnik V in India has been approved by the Central Drugs Laboratory, जिसे सीडीएल कहते हैं, of the Central Research Institute CRI Kasauli. Kasauli ने इसे मान्यता दी है। तो after this the first dose of the vaccine has been started in India. The second batch has also reached CDL for investigation. यानी दूसरा बैच भी इस तरह से यह चेक कर करके अप्रूव करता रहता है और वैक्सीन लगाया जाता है। तो यह फर्स्ट फेज का हो गया है, इसमें 3 लाख डोज और दूसरी 50,000 डोज संबंधित कंपनी को उपलब्ध कराई जाएगी। और यह कहां बनाया जा रहा है? हैदराबाद के रेड्डी लैबोरेटरी में। और ये कहां से ली-, लिया गया है? ये स्पुतनिक वी कहां की है? तो यह रूस की है, ये भी पॉइंट याद रखेंगे। और इस तरह से आप देख सकते हैं कि यह lab CDL Kasauli is the only vaccine testing lab in the country certified by the World Health Organization. यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन की तरफ से प्रमाणित एकमात्र देश की इकलौती वैक्सीन टेस्टिंग लैब है ये। कौन? कसौली की जो सीडीएल, याद रखेंगे। इससे पहले कोविशील्ड एंड कोवैक्सीन के इस्तेमाल को भी इसी ने प्रमाणित किया था। अब बढ़ते हैं दोस्तों इंटरनेशनल अफेयर्स में। China launches a new satellite for better weather forecasting, यानी पूर्व मौसम पूर्वानुमान करने के लिए एक नए उपग्रह को प्रक्षेपित किया है चीन ने। Apart from enhancing the weather forecasting capability of China, this satellite will also monitor the ice covered part of the world and the sea surface temperature. यह जो है विश्व के बर्फ से ढके हिस्से और समुद्र की सतह के तापमान की भी निगरानी रखेगा। तो इस उपग्रह को उत्तर पश्चिम चीन में जिक्वान उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र से उसकी निर्धारित कक्षा में भेजा गया है। The satellite is equipped with 11 remote sensing payloads. और इसका नाम क्या है? इसका नाम याद रखिएगा, ये एफ वाई थ्री ई नाम का उपग्रह है। One of the most important point, इसे याद रखेंगे। और यह 8 साल तक सेवाएं देगा। It will serve for 8 years. It will also monitor the ice covered part of the world, sea surface temperature, natural disaster, ecology and help reduce the impact of seasonal disaster. यानी जो मौसमी आपदाएं आती हैं उन सब की निगरानी यह रखेगा। Apart from this it will also monitor the solar and space environment and their effect. इन सब की यह निगरानी रखेगा। अब बढ़ते हैं पाक पीएम, हमारे पड़ोसी देश है। Pak PM Imran Khan inaugurate several project in Gwadar. Gwadar क्या है? बहुत चर्चा में रहता है, सामरिक दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण यह शहर है। यहीं पर पत्तन है, Gwadar port है। It is situated in Pakistan, यह भी ध्यान रखेंगे। तो Gwadar port पाकिस्तान के ग्वादर शहर में प्रधानमंत्री इमरान खान ने कई परियोजनाओं को, यानी चीन पाकिस्तान आर्थिक कॉरिडोर जिसे गलियारा कहा जाता है, इन पाकिस्तान ग्वादर सिटी। तो यह सामरिक यानी स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से it is important city and important port. खासकर यह चीन और कह सकते हैं पाकिस्तान के बीच बहुत ही एक कड़ी का काम कर रहा है Gwadar port. और इससे भारत, हालांकि भारत भी शांत नहीं बैठा है, इसी से और थोड़ा पश्चिम की ओर आप बढ़ेंगे तो चाबहार पोर्ट है, वहां पर भारत भी अपना अधिकार स्वरूप जो है ईरान के साथ कार्य कर रहा है। तो ऐसे में चीन इस गफलत में न रहे कि भारत शांति से बैठा हुआ है। तो जब CPEC China Pakistan economic corridor connecting Gwadar port in Pakistan Balochistan province with China's Xinjiang province is China's ambitious project under the multi billion dollar Belt and Road Initiative, जिसे बीआरआई कहा जाता है। तो इस तरह से with this China will have access to the Arabian Sea. इस तरह से अरब सागर कहाँ है? ये वाला भाग अरब सागर है। तो इस तरह से अरब सागर में अपनी पहुंच को यह मजबूत करेगा इस Gwadar port के माध्यम से। तो प्रधानमंत्री कई परियोजनाओं को शुरू की है यहाँ पर, जैसे Gwadar free zone 2, Gwadar expo centre, Henan agriculture industrial park के साथ ही ग्वादर उर्वरक संयंत्र और ग्वादर पशु टीका संयंत्र सहित 3 फैक्ट्रियों का भी इनॉग्रेशन किया है। इसको थोड़ा सा मैप में देख सकते हैं। यह पाकिस्तान है, ये Gwadar port है, ये चाबहार है। यहाँ पर भारत और भारत और ईरान के बीच संबंध काफी अच्छे हैं और ये भाग पूरा अरब सागर है, ये कराची है पाकिस्तान का, तो यहाँ पर यह अवस्थित है। अब बढ़ते हैं एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी, यानी एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी सेक्शन में Biodiversity loss in rivers में थ्रेटन biological processes, यानी नदियों में जैव विविधता के नुकसान से जैविक प्रक्रिया को हो सकता है खतरा। एक स्टडी के दौरान ऐसा माना जा रहा है कि हमारे इन नदियों में यह नदियों का जल हमारे लिए कितना आवश्यक है, इसमें विभिन्न प्रकार की यह बहुत सारी जैव विविधता को लिए है और यह जैव विविधता धीरे-धीरे नष्ट हो रही है। The rapid decline of all dead organism and plant eating, जिसको क्या कहते हैं, डीटीटी वोरस, याद रखना detritivores in rivers and the extinction of many species can have serious consequences. यानी नदियों के सभी मृत जीवों और पौधों को खाने वाले डिट्रीटिवोर्स जीवों के तेजी से घटने और कई प्रजातियों को विलुप्त होने के काफी गंभीर परिणाम हो सकते हैं। तो ये जो नदियों में सभी जो मृत जीव और पौधों को खाते हैं उससे क्या होता है, यह एक तरह से देखा जाए तो नदियों के पोल्यूशन को भी कम करते हैं। Now, through a new study, an international team of scientists has found out about the biodiversity of rivers and these organisms. यानी इसके बारे में वैज्ञानिकों ने पता लगाया, विश्व की 75 से अधिक नदियों का अध्ययन किया। The researchers have investigated the close relationship between detritus, जिसे detritivores कहते हैं, the feed on dead organism and plant in river and the decomposition or destruction of plant litter. यानी शोधकर्ताओं ने बताया कि नदियों में मृत जीवों और पौधों पर खाकर सफाया करने वाले को क्या कहा जाता है, डिट्रीटिवोर्स, और पौधों के कूड़े के अपघटन या नष्ट होने के बीच घनिष्ठ संबंध की जांच की है। The greater the number of detritus in the water, the greater the number of detritivores in the water, the faster the process of decomposition और प्यूरिफिकेशन। यानी यह जो डिट्रीटिवोर्स होंगे, अपघटन एवं सफाई की प्रक्रिया उतनी ही अधिक तेजी से होती है। अगर पानी में जितना ये होंगे उतना ही अच्छा होगा। तो ये जो scavengers include aquatic insects such as, इसको क्या कहेंगे, स्टोन फ्लाइज, इसको कैडिस फ्लाइज कहेंगे, मे फ्लाइज कहेंगे एंड क्रेन फ्लाइज एंड इसको क्रस्टेशियंस भी कहा जाता है, और ताजे पानी के झींगे और केकड़े क्रैब्स जो है शामिल होते हैं। तो ये पारिस्थितिकी तंत्र विज्ञान और प्रबंधन के जो सह अध्यक्षन करता है यानी प्रोफेसर ब्रैडली कार्डिनल ने यह रिपोर्ट बताई है। तो इस तरह से all over the world the population of those organism which eat and destroy dead animals, plants, residues and organic matter is declining and disappearing at an alarming rate. तो इस तरह से पूरी दुनिया में ऐसे जीवों की आबादी घट रही है। मृत जानवरों, पौधों के अवशेष, कार्बनिक पदार्थों को जो खाते हैं और उनका सफाया करते हैं, तो यह पानी, इसीलिए पानी भी स्वच्छ रहता है। और ऐसा कहा जा रहा है the rate of extinction of scavengers that feed on dead organism and plant in rivers thousand to ten thousand time faster than ever now as per the historical record. इतनी तेजी से यह जो है कह सकते हैं तुलना में यह करके विलुप्त होने की दर पर हैं। तो इसका मतलब यही है कि जानवर यह विलुप्त होते जाएंगे, हम जैविक रूप से आवश्यक सामग्रियों को विघटित और रिसाइकल करने की क्षमता को खोते जाएंगे। इसलिए अन्य जीवों को जीवित रहना बहुत आवश्यक है, इन्हें हमें बचा के रखना है। अब बढ़ते हैं दोस्तों important scheme, commission and committee. इसी में एक और हमने आज से ऐड कर दिया है, क्योंकि यहां से भी प्रश्न आता है, समितियां और आयोग से भी प्रश्न पूछ लेगा, जैन आयोग का संबंध किससे है, इस समिति का संबंध किससे है। तो आज हमने पांच समितियों को लिया है, इसको याद रखेंगे। एस के धर कमेटी, यह तो सुना होगा दोस्तों, जब हमारा भारत स्वतंत्र हुआ तो बहुत सारी रियासतों में बटा हुआ था, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने इन सारी रियासतों का विलय किया। उसके बाद फिर से आंध्र प्रदेश में अलग भाषाई आधार पर राज्य की मांग उठने लगी, लैंग्विस्टिक बेस पर। यानी आंध्र प्रदेश के कांग्रेसी नेता थे पोटी श्री रामालू साहब, वह भाषाई आधार पर अलग राज्य की मांग कर रहे थे। ऐसे में इलाहाबाद हाई कोर्ट के रिटायर्ड जस्टिस एस के धर की कमेटी में, एस के धर की अध्यक्षता में धर आयोग का या धर कमेटी का गठन 1948 में किया गया। तो ये ध्यान रखेंगे, यह लैंग्विस्टिक प्रोविंस कमीशन, इसके लिए यह आयोग गठित किया गया था। और इसने आयोग ने यह रिपोर्ट भी दिया कि भाषाई आधार पर राज्यों का गठन ठीक नहीं है, इसे प्रशासनिक और भौगोलिक आधार पर इसका जो है गठन किया जाए। लेकिन बात नहीं बनी, आंध्र प्रदेश में आंदोलन और उग्र रूप ले रहा था, तो ऐसे में धर आयोग की जांच के लिए जेवीपी कमेटी का गठन किया गया, जिसमें जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल एंड पट्टाभी सीतारमैया। तो यह किसके लिए किया गया? धर आयोग की जांच के लिए किया गया था। तो उन्होंने भी यही कहा कि धर आयोग सही कह रहा है, लेकिन फिर बाद में आंदोलन और उग्र रूप पकड़ता गया और ऐसे में पोटी श्री रामालू साहब की अट्ठावन दिन तक उन्होंने हंगर स्ट्राइक किया और जिसकी वजह से उनकी मृत्यु हो गई और उनके मरने के उपरांत पूरा आंध्र प्रदेश जलने लगा। ऐसे में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने आनन फानन में भाषाई आधार पर आंध्र प्रदेश राज्य के गठन की बात कह दी और उसी समय 1953 में फजल अली आयोग का गठन कर दिया गया, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन। तो उपरोक्त बातों का अध्ययन करके उन्होंने कहा कि the linguistic basis of separation of state may or may not be considered. फिर भी उन्होंने देखा तो इसके बाद तिरपन के बाद से आप देखे होंगे आंध्र प्रदेश, फिर 1956, ऐसे 1960 में महाराष्ट्र और गुजरात, मराठी लोग महा, मरा, महाराष्ट्र में चले गए, गुजराती लोग गुजरात। इस तरह से राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किया गया। फजल अली साहब, इसमें के एम पणिक्कर और हृदयनाथ कुंजरू साहब दो और सदस्य थे। फिर 1976 में फंडामेंटल ड्यूटी, ये कहां से लिया गया है? सोवियत संघ उस समय हुआ करता था, वर्तमान में अगर रूस भी ऑप्शन में आए तो लगा दीजिएगा। तो fundamental duty is not part of our constitution, यानी जब हमारा संविधान का निर्माण हुआ था तो फंडामेंटल हमारे फंडामेंटल ड्यूटी हमारे संविधान का भाग नहीं था। यह फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के तहत सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी की, by the approval of Sardar Swaran Singh committee, तब फंडामेंटल ड्यूटी को आर्टिकल 40, याद रखिएगा इसको, आर्टिकल 51 ए या का में इसे जोड़ा गया। इसमें 10 मूल कर्तव्य थे, अब वर्तमान में 11 मूल कर्तव्य हैं। 86 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के तहत शिक्षा का अधिकार को भी 11वां मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया, जिसमें प्रत्येक माता-पिता का कर्तव्य है कि वो अपने बच्चे को शिक्षा से वंचित ना करे। फिर इसके बाद एल एम सिंघवी कमेटी 1986 में पंचायती राज इंस्टीट्यूशन से, तो देखिए पंचायती राज इंस्टीट्यूशन से संबंधित कमेटी एक दिन हम अलग से करा चुके हैं, हालांकि फिर भी याद रखिएगा कि 1986 में इसे संवैधानिक अमली जामा पहनाया गया, इसे कॉन्स्टिट्यूशनल कह सकते हैं। इससे पहले तो Balwant Rai Mehta committee, Ashok Mehta committee, G V K Rao committee, हाँ इसकी चर्चा कर चुका हूं। तो पंचायती राज को संवैधानिक रूप देने के लिए लक्ष्मीमल सिंघवी कमेटी का गठन 1986 में किया गया था। इसमें महिलाओं को वन बाई थर्ड रिजर्वेशन की बात की गई थी, याद रखेंगे। अब इसको हिंदी में यहां पर दिया गया है, इसे देख लेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों various national international personality news में। Thaawarchand Gehlot कल तक मंत्री थे, आज राज्यपाल हो गए, गवर्नर हो गए। इन्हें राष्ट्रपति नियुक्त करता है, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत होते हैं, राष्ट्रपति जब चाहे इन्हें वापस बुला सकता है। तो union minister for social justice and empowerment Thaawarchand Gehlot has been made the governor of Karnataka. इसके साथ साथ और कई राज्यों में गवर्नर नियुक्त किए गए हैं, जैसे कि याद रखना हरि बाबू कमभपति को मिजोरम का गवर्नर बनाया गया है। यह पॉइंट हमने दिया है, यहां पर हमने पूरा एक साथ दे दिया है, इसे याद कर लीजिएगा। जैसे एमपी के मंगूबाई छगन भाई पटेल हैं, हिमाचल प्रदेश के राजेंद्र विश्वनाथ अरलेकर साहब हैं, गोवा के पी एस श्रीधरन हैं, त्रिपुरा के सत्य देव नारायण आर्य हैं, हरियाणा के बंडारू दत्तात्रेय हैं, झारखंड के रमेश बैस हैं। अब बढ़ते हैं दोस्तों बुक्स एंड अवार्ड्स में। Indian man wins first prize in government competition for migrant workers in Singapore. दोस्तों सिंगापुर हमारे पूर्व में स्थित देश है, साउथ ईस्ट एशियन कंट्री है, डेवलप्ड कंट्री है और 100% अर्बनाइज कंट्री है सिंगापुर। तो an Indian has won the first prize in a government sponsored competition of choreography and the traditional Indian martial art of, इसको ध्यान रखेंगे, इसको कहते हैं सिलबम। हाँ याद रखना सिलंबम। यह जो है सिंगापुर में आयोजित किया गया, इसमें प्रथम पुरस्कार जीता है तमिलनाडु के रहने वाले गणेश संधिराकाशन ने इसको जीता है। उन्होंने टिकटॉक अकाउंट पर अपने वीडियो पर सबसे ज्यादा लाइक और व्यूज पाने के लिए प्रतिस्पर्धा में सबसे उच्च स्थान रखा। तो यह जो है ये जो चौथी शताब्दी ईसा पूर्व प्रचलित यह मार्शल आर्ट विधा है सिलंबम, याद रखिएगा। इस प्रतियोगिता में 19 अन्य प्रतिभागियों को इन्होंने पीछे छोड़ दिया था। तो सिंगापुर की ओर से 1000 सिंगापुर डॉलर इन्हें दिया गया। अब बढ़ते हैं दोस्तों banking and finance related news में। PhonePe ties with Flipkart to digitize cash on delivery payment. Cash on delivery भुगतानों को डिजिटाइज करने के लिए फोन पे ने फ्लिपकार्ट के साथ समझौता किया है। तो यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। फोन पे ने किसके साथ? फ्लिपकार्ट के साथ समझौता किया है। तो इससे क्या होगा, फोन पे का जो डायनेमिक क्यूआर कोड है समाधान उन ग्राहकों को सक्षम बनाएगा और जिन्होंने पहले डिलीवरी के समय कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन चुना था और वह डिलीवरी के समय किसी भी यूपीआई ऐप के माध्यम से डिजिटल रूप से भुगतान कर सकते हैं। तो इस तरह से digital payment adoption has become widespread over the past few years thanks to UPI. यानी यूपीआई की बदौलत पिछले कुछ वर्षों में डिजिटल भुगतान को अपनाना व्यापक हो गया है। However there still continue to be a preference for cash on delivery among some customers at the time of delivery. तो ये भी ध्यान रखेंगे। और इसी में याद रखिएगा अबाउट फ्लिपकार्ट एंड फोन पे। तो यहाँ पर देखिए फ्लिपकार्ट की स्थापना 2007 में हुई थी, इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में ही है, इसके सीईओ कल्याण कृष्णमूर्ति हैं और फोन पे 2015 में समीर निगम इसके सीईओ और फाउंडर दोनों हैं और इसका जो हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में है। अब बढ़ते हैं दोस्तों स्पोर्ट न्यूज में। मैरी कॉम 6 बार की world champion and Manpreet Singh to be the Indian flag bearers at Olympic opening ceremony. तो इस बार पहली बार ऐसा हो रहा है कि महिला पुरुष दोनों को ध्वज वाहक में शामिल हो रहे हैं। यह एक तरह से कह सकते हैं लैंगिक समानता का बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल पेश करता है। तो six time world champion and London Olympic bronze medalist boxer MC Mary Kom and men's hockey team Captain Manpreet Singh will be the Indian flag bearers at the opening ceremony of the Olympic game beginning from 23 July in Tokyo. यह ध्यान रखेंगे। और पहलवान बजरंग पूनिया 8 अगस्त को समापन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक की भूमिका निभाएंगे, तो यह ध्यान रखेंगे। और 2016 में ध्वजवाहक कौन थे? अभिनव बिंद्रा। यह पहली बार ऐसा हो रहा है कि महिला पुरुष दोनों को एक साथ ध्वजवाहक के रूप में चुना गया है। तो यह लैंगिक समानता यानी जेंडर इक्वालिटी या वुमेन एम्पावरमेंट को भी महिला सशक्तिकरण की ओर एक कदम आगे, तो इस तरह से इसे ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते important days. World zoonosis day है आज, यानी वर्ल्ड इसको जूनोस डे कहेंगे। यानी जूनोस का मतलब होता क्या है, यानी जूनोस डे हर साल 6 जुलाई को मनाया जाता है। ये संक्रामक रोग का प्रसार है। जूनोसिस का मतलब होता है कि जानवरों से मनुष्यों में जो संक्रमण फैलता है, जैसे नीपा वायरस, हाँ वहां चमगादड़, वहां पे आप देखा होगा केरल में सबसे पहले पाया गया था। तो वह नीपा वायरस तो चमगादड़ से आया। जैसे जो है आप देख सकते हैं अभी ये कोरोना नामक महामारी देख रहे हैं, इसमें भी यही कहा जा रहा है कि यह जानवरों से मनुष्य में पहुंचा है। तो यह जो है रोगवाहक जानवर से इंसान में फैलता है, फिर यह मानव से मानव में फैलता हुआ महामारी का रूप ले लेता है, पैंडेमिक का रूप ले लेता है। और आज आप देख रहे हो कोरोना की स्थिति क्या है। तो इसमें जैसे इबोला वायरस है, बहुत सारा जो है आप देख सकते हैं, एवियन फ्लू है, रेबीज है, इन सबको जूनोसिस डिजीज कह सकते हैं। तो याद रखना, फ्रांसीसी जीव विज्ञानी लुई पाश्चर ने 6 जुलाई 1885 को सफलतापूर्वक एक जूनोटिक रोग के लिए पहला टीका बनाया था। उसी की वजह से जैसे influenza, avian influenza, West Nile virus, Ebola, tsetse मक्खी काटने से होता है, स्लीपनिक्स सिकनेस जो हो जाती है, हाँ स्लीपिंग एपनिया उसको कहते हैं, हाँ लोग सोते सोते ही खत्म हो जाता है, सब अफ्रीका महाद्वीप में इस तरह की बीमारियां। तो इस बार का जो ये थीम है, let us break the chain of zoonotic transmission, तो यह इसका थीम है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं रोग नियंत्रण और रोकथाम केंद्र के अनुसार लगभग 75% नई बीमारियां इन्हीं से होती हैं। अब बात करते हैं let us talk about some important fact में। आज हम बात करेंगे विश्व के महासागरों की। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो कि अर्थ पे 71% क्या है, वाटर है एंड 29% लैंड है, यानी स्थल है, या पूरे पृथ्वी का जो क्षेत्रफल है 51 करोड़ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, जिसमें 36 करोड़ वर्ग किलोमीटर में सागर है और 15 करोड़ वर्ग किलोमीटर में स्थल है, लैंड है, जिसमें ये सारे महाद्वीप स्थित हैं। तो यह जो है इसके बारे में आज बात करेंगे विश्व के बड़े महासागरों में कुल चार महासागर हैं। प्रशांत महासागर सबसे बड़ा महासागर है। यह आप देख सकते हैं उत्तरी अमेरिका महाद्वीप, दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप, पश्चिम एशिया तथा ऑस्ट्रेलिया द्वीप में स्थित है। उत्तर में इसके बेरिंग सी है, बेरिंग जलडमरू मध्य है, जो कि अलग करता है उत्तरी अमेरिका को एशिया से, याद रखेंगे। और दक्षिण में अंटार्कटिक महाद्वीप है। पृथ्वी पर सबसे अधिक द्वीप प्रशांत महासागर में ही पाए जाते हैं। विश्व का दूसरा जो सबसे second largest island New Guinea Prashant महासागर में स्थित है। और surrounded by the Pacific Ocean is the island of Borneo. तीसरा सबसे बड़ा द्वीप भी यही है जो फिलीपींस द्वीप समूह के मेरियाना द्वीप के पास स्थित। और याद रखना विश्व का जो सबसे बड़ा जो गहरा गर्त है मेरियाना ट्रेंच, 11,033 मीटर इसकी गहराई है, जो कि पैसिफिक ओशियन के पास स्थित है। अभी मैप में आपको हम दिखाएंगे। इसी तरह से Japan Sea, East China Sea, Korea Sea, South China Sea, ये सब प्रशांत महासागर के अंतर्गत आते हैं। और विश्व का 60% जो ज्वालामुखी, इसीलिए इसको fire ring of Pacific Ocean भी कहते हैं। और इसके इर्द गिर्द जो देश हैं, या जो हमने लिखा है इसको मानचित्र में देख लीजिएगा। तो यहाँ पर ये देख रहे हैं ना, ये मेरियाना ट्रेंच यहाँ पर है ना, ये फिलीपींस के पास। यह उत्तरी अमेरिका में आप देख सकते हैं मैक्सिको, हाँ यहाँ पर अमेरिका, कनाडा, इधर आप जापान, रूस, हाँ चीन, ये सब देख रहे हैं प्रशांत महासागर। तो इसी को अग्नि वलय भी कहा जाता है, ध्यान रखेंगे। अब दूसरा जो सबसे बड़ा महासागर है अटलांटिक महासागर, एस के आकार का है। तो यह दूसरा सबसे बड़ा महासागर है अटलांटिक महासागर के पूर्व में यूरोप, अफ्रीका कॉन्टिनेंट। यहां मानचित्र में देखेंगे तो और आसान हो जाएगा। देख रहे हैं ना, इधर क्या है उत्तरी अमेरिका, इधर यूरोप, यह साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट, ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट। ये देख रहे हैं ना एस के आकार का है। यहीं कैरेबियन सागर है, यहीं सारगैसो सी है, इसमें सारे आइलैंड हैं, यह सब इसी के अंतर्गत अटलांटिक महासागर के अंतर्गत आता है। फिर यहाँ पर भूमध्य सागर, ये सब इसी में आता है। फिर इंडियन ओशियन तीसरा सबसे बड़ा, और यह जो किसी देश के नाम पर है, इंडियन ओशियन हमारे देश के नाम पर है। तो इसमें जैसे इंडियन ओशियन के मैप में आप देखेंगे, ये देख रहे हैं ना पूरा भारत, ये पूरा इंडियन ओशियन है। तो इसमें इसके फैक्ट देख लीजिएगा। और यहाँ पर सुंडा गर्त है। फिर आर्कटिक ओशियन विश्व का सबसे छोटा महासागर है, इसे नॉर्थ पोल ओशियन भी कहते हैं। और विश्व का सबसे बड़ा आइलैंड ग्रीनलैंड इसी के अंतर्गत आएगा। यहां पर आप देख सकते हैं ये ग्रीनलैंड दिख रहा है ना, तो ये आर्कटिक ओशियन। तो ये फैक्ट थे, इन्हें ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं आप लोगों के सेक्शन में, जो कि बहुत ही अच्छा उत्तर दे रहे हैं।
आज उत्तर देने वालों में हैं रोली सरोज, ज्योति गर्ग, मिली, ध्रुव पारिक, हरि, अजय सिंह, श्रवण खालिंग, एंजिला एंजिला, निधि राठौर, रेणु बाला, रितेश पांडे, विनोद जायसवाल, एवी इंसाइट्स, संजय नेगी, एकता, सूरज उपाध्याय, नाइम अंसारी, मोहम्मद हसन, आकाश वरुण, पूर्णिमा जायसवाल। इतने लोगों ने कमेंट और उत्तर दोनों दिए हैं। ज्योति जी ने प्रश्न किया है संयुक्त राष्ट्र आम सभा, यानी महासभा को ही आम सभा कहते हैं, इसमें कोई अंतर नहीं। इसके छह अंग हैं जिसमें जैसे सुरक्षा परिषद है, आर्थिक परिषद, हाँ वो सब चीज को मैं बता चुका हूं। और आपने पूछा है एक और कंपनी एक्ट का नाम, तो कंपनी एक्ट ये 1956 में आया था, सरकार के द्वारा जारी किया गया था। कंपनी एक्ट जो केंद्र सरकार को कंपनी के गठन और कार्यों को विनियमित करने की शक्ति प्रदान करती है। तो भारत की संसद द्वारा 1956 में कंपनी एक्ट पारित किया गया था। इसमें बहुत सारे संशोधन भी किए गए। तो कंपनी को संवर्धन और प्रबंधन में अच्छे आचरण और कारोबारी ईमानदारी का न्यूनतम मानक इसमें, इन सब को इसमें जो उद्देश्य के लिए इसको बनाया गया था, ध्यान रखेंगी। अब आते हैं आप लोगों के पहले प्रश्न में, Nipun Bharat program has been launch under which ministry? Ministry of tourism, ministry of education, ministry of sport, ministry of textile. And next question है, in which country is the Gwadar port situated? Sri Lanka, Iran, Pakistan, Oman. And next question है, which country has recently launch a satellite named F Y three for better weather forecasting? रूस, Japan, China and India. Next question है, Sardar Swaran Singh Samiti is related to language, fundamental duty, fundamental right या सिटीजनशिप। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, Thaawarchand Gehlot has been appointed as the governor of which state? Goa, Karnataka, Jharkhand, Tripura. And next question है, recently in which country has an Indian won the first prize in a government competition for migrant worker? Thailand, Singapore, Qatar या none of these. Next question है, recently with which company has digital payment platform PhonePe partner to launch contactless scan and pay? किसके साथ किया है साझेदारी? फ्लिपकार्ट के साथ, अमेजन, बिग बास्केट या गूगल पे। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, who will be the Indian flag bearer at the Tokyo Olympic opening ceremony? Vinesh Phogat and Manpreet Singh, Mary Kom and Bajrang Punia, Mary Kom and Manpreet, PV Sindhu and Anirban Lahiri. यह बताना है आपको। नेक्स्ट है, when is world zoonosis day या जूनोस डे कब मनाया जाता है? सेकेंड जुलाई, थर्ड, फिफ्थ या सिक्स्थ। एंड लास्ट क्वेश्चन है, in which ocean is the world deepest trench the Mariana trench situated? विश्व की सबसे गहरी गर्त है ग्यारह हजार तैंतीस, इलेवन थाउजेंड थर्टी थ्री मीटर गहरी है। तो यह इंडियन ओशियन में है, आर्कटिक में, पैसिफिक में या अटलांटिक में। तो इस तरह से इन दसों प्रश्न के उत्तर दीजिएगा। और दोस्तों उत्तर देने के साथ साथ like, share, subscribe and comment करना ना भूलें और इसके साथ साथ बेल आइकन भी जरूर दबाएं। थैंक यू दोस्तों।